हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और दोस्तों आज हम बात करेंगे इंजेक्शन levamisole 75 के बारे में कि किस कंपनी का प्रोडक्ट है, पशुओं में किन किन बीमारियों में आप इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं, पशुओं में इस इंजेक्शन को देने की डोज क्या है और इस इंजेक्शन के विदड्रॉल पीरियड के बारे में। तो दोस्तों इस इंजेक्शन के रिगार्डिंग पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो दोस्त मेरे चैनल पर नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इंजेक्शन levamisole 75 zydus कंपनी का एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। दोस्तों जब भी आप इस इंजेक्शन का यूज पशुओं में करते हैं तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आपको इस इंजेक्शन के पशुओं में देखने को मिलते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात अगर हम इस इंजेक्शन के कंटेंट की करें तो इस इंजेक्शन में जो कंटेंट डाला गया है वो है levamisole hydrochloride, जो कि इसमें पर एम एल में 75 एम जी इसमें डाला गया है। दोस्तों अब बात करते हैं कि किन किन बीमारियों में आप इस इंजेक्शन का यूज पशुओं में कर सकते हैं। दोस्तों इंजेक्शन levamisole एक एंथेलमिंटिक ड्रग्स है जो कि एक डिवर्मर की तरह काम करती है, जो कि पशुओं में पेट के कीड़ों को मारने के साथ साथ पशु के इम्यूनिटी लेवल को बूस्टअप करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में निमाटोड पैरासाइट का अगर इन्फेक्शन हो गया है, जिसे हम राउंड बॉम्ब भी कहते हैं, और जिस वजह से पशु में गैस्ट्रो इंटेस्टिनल इन्फेक्शन अगर पशु में हुआ है या पशु में पल्मोनरी इन्फेक्शन हो गया है, तो उस केस में चॉइस ड्रग के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में एफएमडी बीमारी हुई है, जिसे हम खुरपका या मुंहपका रोग भी कहते हैं, तो दोस्तों उस केस में पशु का इम्यूनिटी लेवल बहुत ही डाउन चला जाता है, तो उस केस में बेस्ट सपोर्टिव ड्रग्स के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में कोई स्किन डिजीज हुई है, पशु में डर्माटाइटिस का केस है, पशु में एक्जिमा की स्थिति है या मेंस डिजीज अगर पशु में हुई है, तो उस केस में भी सपोर्टिव ड्रग्स के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में कोई बैक्टीरियल, वायरल या पैरासाइटिक इन्फेक्शन अगर पशु में हुआ है और जिसकी वजह से पशु ने खाना पीना कम कर दिया है, पशु कमज़ोर हो गया है और पशु का इम्यूनिटी लेवल अगर डाउन चला गया है, तो उस केस में बेस्ट चॉइस सपोर्टिव ड्रग्स के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अब बात अगर हम इस इंजेक्शन की पशुओं में रूट की करें तो सिर्फ सबकट रूट से ही आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पशुओं में इस इंजेक्शन की अगर डोज की अगर हम बात करें तो रूमिनेंट एनिमल में 30 केजी बॉडी वेट के ऊपर एक एम एल आप इस इंजेक्शन का यूज पशुओं में कर सकते हैं। दोस्तों इंजेक्शन levamisole 75 एक प्रेगनेंसी सेफ इंजेक्शन है और गाभिन पशुओं में भी आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अब बात अगर हम इस इंजेक्शन के पशुओं में विदड्रॉल पीरियड के बारे में बात करें तो इस इंजेक्शन का यूज़ पशुओं में करने के बाद कम से कम 7 दिन आप उस पशु के दूध का यूज़ नहीं कर सकते और कम से कम 28 दिन तक आप उस पशु के मीट का यूज़ नहीं कर सकते। तो आई होप दोस्तों कि आपको मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में नए टॉपिक और उसकी फुल इन्फॉर्मेशन के साथ।